सभी को नमस्कार। careerfirst चैनल पर आपका स्वागत है। आज का डिक्टेशन लिखने के लिए तैयार रहें। रेडी स्टार्ट। कई व्यक्ति चुनावों में विजयी हुए। इस प्रकार अपराधियों के राजनीति में सक्रिय होने की अस्वस्थ परंपरा चल पड़ी। राजनीति में अपराधियों के आगमन की यही पृष्ठभूमि है। अपराधीकरण के सहायक के रूप में आर्थिक घोटालों की परंपरा चल पड़ी, जिनसे भारत का बच, बच्चा बच्चा अवगत है। स्थिति यह बन गई है कि देश से बड़ा दल है और दल से बड़ा व्यक्ति का घर है, जिसको सब प्रकार भरा पूरा करना हमारे राजनेताओं का प्रथम कर्तव्य एवं जीवन की प्राथमिकता बन गई है। एन केन प्रकारेण धनोपार्जन के लिए व्यक्ति जो कुछ भी कार्य कर सकता है, वे सब हमारे देश की राजनीति के अंग बन गए हैं। दूसरी ओर मतदाता भी यह देखता है कि मैं अपना मत उस व्यक्ति को दूं जो मेरे काम का व्यक्ति हो अथवा कुर्सी पर बैठने के बाद हमारे जा बेजा काम कर सके। कहने का तात्पर्य यह है कि भारतीय जनता भी भ्रष्टाचार एवं अपराध के प्रति प्रतिबद्ध होने लगी है। भारतीय राजनीति भी पूर्व पीढ़ी का अध्येता यह भली प्रकार देख सकता है कि परतंत्र भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करने के लिए जहां सिद्धांतों, अनुशासन, सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा, बहिष्कार, स्वदेशी एवं अहिंसा जैसे पवित्र अस्त्रों का सहारा लिया गया था, वहीं स्वतंत्र भारत के निर्माण की राजनीति में आज हिंसक, असामाजिक एवं संदिग्ध चरित्र वाले स्वार्थी एवं सत्तालोलुप व्यक्तियों का निर्बाध प्रवेश एवं बोलबाला हो रहा है।
यदि हम राजनीति में बढ़ते अपराधीकरण के कारणों पर गौर करें तो इसका प्रमुख कारण है चुनावों में धन का महत्व बढ़ जाना। इसी के साथ जनशक्ति का भी महत्व बढ़ गया है। हमारे देश के चुनाव इतने अधिक व्यवसाध्य हो गए हैं कि इनके लिए पर्याप्त साधन जुटाने के लिए भांति भांति के गठबंधन एवं वायदे करने होते हैं और फिर उसे चुकाने के लिए कुछ भी करते हुए संकोच का प्रश्न ही नहीं उठता है। फलतः राजनीतिज्ञ क्रमशः धन शक्ति, बाहुबल एवं शक्ति प्रदर्शन हेतु अपराधियों के समर्थन एवं सहयोग पर आश्रित होते गए हैं। इस प्रक्रिया में व्यक्तियों का एक ऐसा वर्ग विकसित हो गया है जिसे हम नवधनाढ्य वर्ग कह सकते हैं और जो आज अचानक वैभव और ऐश का जीवन जीने लगा है अथवा उपभोक्ता संस्कृति का लाभ उठाने में प्रयत्नशील है। प्रगति और विकास के साथ देश में यदि समानता भी आई होती और सामान्य जन की मूलभूत आवश्यकताओं पर ध्यान दिया गया होता तो स्थिति इतनी बुरी न होती। स्कूटर पर बैठकर राहजनी, लूटपाट आदि करने वाले अधिकांश युवक निम्न मध्य वर्ग से संबंधित होते हैं, जो उपभोक्ता संस्कृति के शिकार होने के कारण ऐश का जीवन जीने के लिए सब कुछ कर गुजरने को तैयार रहते हैं। समाप्त। धन्यवाद।